हाय दोस्तों, चलो देखते हैं कि आपको dhan ब्रोकिंग में dhan app का यूज करके ऑर्डर्स कैसे प्लेस करने हैं एंड यहाँ आपको कौन से सारे ऑर्डर टाइप्स भी मिलते हैं। dhan ब्रोकिंग की सीरीज का अगर आपको एक भी वीडियो मिस ना करना हो तो प्लीज आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी जरूर दबा दें। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो आप प्लीज वो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछेगा, क्योंकि पूछने से ही जवाब मिलते हैं। dhan ब्रोकिंग में आपका अकाउंट ना हो एंड आप इसे ओपन करना चाहते हो तो मैंने इसकी लिंक पिन कमेंट में दे दी है। Let's get started. सारे ऑर्डर टाइप समझने के लिए चलते हैं dhan app के अंदर एंड ये है इसकी होम स्क्रीन। यहाँ नीचे मैंने वॉच लिस्ट पे कर दिया टैप, यहाँ मैंने कुछ स्टॉक्स को लिस्ट कर रखा है। सिलेक्ट कर लिया यूको बैंक, यूको बैंक से रिलेटेड सारी इन्फो यहाँ दिखेगी एंड यहाँ नीचे सेल एंड बाई का बटन दिख जाएगा। बाई पे कर दिया मैंने टैप एंड अब यहाँ ये आ चुका है ऑर्डर फॉर्म। dhan app पे ये ऑर्डर फॉर्म काफ़ी इंटरेस्टिंग है और वो ये कि यहाँ दोस्तों आपको पहले ही अपना मोटिव डिसाइड करना मिल जाता है। सो अगर आप मार्केट में ट्रेडिंग करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्लिक कर दो और अगर आप इन्वेस्टिंग करना चाहते हो तो आप यहाँ पे टैप कर दो। बात करते हैं सबसे पहले इन्वेस्टिंग की एंड इसके अंदर अवेलेबल तीन ऑर्डर टाइप्स की। सो, पहला जो ऑर्डर टाइप है ये है market order and market order self explanatory है कि अगर आपको कोई भी शेयर अभी के अभी मार्केट से परचेज करना है तुरंत ही, तो बस आप यहाँ पे मार्केट सिलेक्ट करें और आप सीधा बाई पे कर दें टैप। बात करते हैं सेकंड ऑर्डर टाइप की विच इज लिमिट. तो इस पे जब आप टैप करते हो तो यहाँ अब आपको क्वांटिटी के साथ प्राइस भी एडिट करने का ऑप्शन आ जाता है। सो, इसका बेसिक फंडा ये है कि अगर आपको इसे करंट मार्केट प्राइस पे इन शॉर्ट अगर बाई नहीं करना है एंड आप चाहते हो कि फॉर एग्जाम्पल आपको इसे ग्यारह रुपये पचास पैसे में समझो बाई करना है, यहाँ से पंद्रह पैसे नीचे, तो आप ये प्राइस यहाँ पे इनपुट करके फिर आप यहाँ पे बाई का बटन दबा दो तो ये as a limit order system में चला जाएगा एंड then जब ग्यारह पचास का भाव आया तभी ये शेयर्स आपके पास आएंगे। limit order को यूज़ करने का और एक तरीका भी बनता है, वो ये कि अगर आपको क्वांटिटी समझो ज़्यादा चाहिए, जैसे कि आपको दस हज़ार क्वांटिटी चाहिए, ठीक है, और आप चाहते हो कि आपको ये मार्केट प्राइस पे ना आके आप इसका मैक्सिमम जो है ग्यारह रुपये सत्तर पैसा एज अ लिमिट पे करोगे, तो आप ये ten thousand quantities of this share आप बाय करना चाहते हो, बट ग्यारह सत्तर से ऊपर आपको एक रुपया नहीं देना है, तभी भी ये limit order आपके काम आता है। क्योंकि अब क्या होगा कि ये ग्यारह सत्तर तक ही मार्केट में जाके आपसे ये शेयर्स खरीदेगा, आपके लिए ये शेयर्स खरीदेगा, बट अगर उसके ऊपर कोई सेलर नहीं होगा तो आपका जो ऑर्डर है वो टॉप फाइव में आके खड़ा रह जाएगा एंड जब तक ग्यारह सत्तर में आपको लोग दे रहे हैं तभी आपके पास शेयर्स आएंगे, अगर उसके ऊपर चला गया तो नहीं आएगा। अब बात करते हैं ट्रिगर की। सो, जैसे ही आप ये लिमिट को हटा के ट्रिगर पे आ जाते हो तो आपको नीचे यहाँ पे एक नया ऑप्शन नजर आता है विच इज ट्रिगर प्राइस. अब ये आपको कैसे मदद करता है? सो, यहाँ पे सपोज कीजिए कि आपको एक ही क्वांटिटी बाई करनी है एंड आपको एक ट्रिगर प्राइस सेट करना है। आप ट्रिगर प्राइस एक्चुअली सेट क्यों करना चाहते हो? सो, इसका सिंपल रीजन ये भी हो सकता है कि आप टेक्निकल एनालिसिस या चार्टिंग को फॉलो करते हो एंड आप चाहते हो कि आप इसे बारह रुपए के ऊपर ही आप खरीदोगे तो ये सही है, ठीक है। तो ये सर्टेन ब्रेकआउट्स वगैरह ले रहा है ये शेयर एंड बारह के ऊपर आपको ये सही लग रहा है। तो आप क्या कर सकते हो, अब यहाँ पे ट्रिगर प्राइस सेट करो एंड लिमिट प्राइस जो है इसको भी आप चेंज कर दीजिए। ओके, सो जैसे ही आप ये देखें, जैसे ये बारह रुपये पाँच पैसा हो गया तो ये यहाँ पे ये बाई का बटन हाईलाइट हो जाता है। सो इन शॉर्ट अब ये ऑर्डर तब ट्रिगर होगा सिस्टम में, या ये गोली बंदूक से तब ट्रिगर होगी जब बारह रुपये का प्राइस आ जाएगा एंड ये बारह रुपये पाँच पैसे करके आपसे शेयर खरीद लेगा आपके लिए ये मार्केट से। बस दैट्स इट. इसके बाद आप ऐसे इसे बाई के लिए कर दीजिए यहाँ पे इनपुट। ऑर्डर जैसे ही चला जाएगा तो अब यहाँ पे आपको ये ट्रिगर पेंडिंग नजर आएगा। आप इस पे ऐसे टैप करके इसकी आप डिटेल्स को ऐसे व्यू भी कर सकते हो। So this is how trigger order works. अब देखते हैं ट्रेडिंग वाली साइड पे। तो यहाँ पे आप market order तो समझ ही चुके हो, लिमिट भी आप समझ चुके हो एंड ट्रिगर भी आप समझ चुके हो। अब बात करते हैं कवर की। अब cover order एग्जैक्टली है क्या? cover order को सरल भाषा में समझे तो ये आपके लॉसेस को लिमिट करता है, ये आपके सर पे एक तरीके से कवर बन के चलता है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आप इसी शेयर को बाय करना चाहते हो, क्वांटिटी आपने डिसाइड कर ली है, ये आपका लिमिट प्राइस है। अब यहाँ पे आपको बस एक स्टॉप लॉस का ट्रिगर प्राइस रखना है, विच मीन्स कि आप यहाँ पे एक प्राइस रखोगे जो आपका स्टॉप लॉस प्राइस बन के चलेगा। द मोमेंट आप ये शेयर्स बाय करने रख रहे हो तो आपका एक स्टॉप लॉस ऑर्डर भी ऑटोमेटिकली सिस्टम में चला जाएगा, जिससे ये आपके लिए एक कवर का काम करेगा। बस इसके बाद फिर आप यहाँ पे सीधा बाय पे कर दोगे टैप। दोस्तों dhan app पे आपको एक चीज़ बता दूं कि जब आप यहाँ पे ये वाले बाय पे क्लिक करते हो तो ये ऑर्डर ऐसे जाता है एक्सचेंज को, ठीक है। एंड अगर आप इसे इंस्टेंटली भेजना चाहते हो तो बस आप यहाँ पे ऐसे इंस्टेंट पे कर दे टैप, दैट्स इट, ये ऑर्डर जा चुका है। अब आप देख सकते हो यहाँ पे सक्सेसफुल में ये ऑर्डर बता रहा है। सो यहाँ पे बाकी के ऑर्डर्स भी बता रहे हैं। सो ये जो अभी हमने ट्यूटोरियल कवर किया है तो ये इसमें हुए हैं, बट अभी का ये जो ऑर्डर है वो ये कि यहाँ पे ग्यारह रुपये पैंसठ पैसे में हमें आ चुका है। अब यहाँ पे ये एक ये जो ट्रिगर है ये पेंडिंग है। सो ये ऑटोमेटिकली सिस्टम ने यहाँ पे प्लेस कर दिया है। आप इसे ऐसे अंदर जाके व्यू करेंगे तो ये आपको इस ऑर्डर से रिलेटेड सारी डिटेल्स भी बताएगा। फाइनल ऑर्डर टाइप समझने के लिए दूसरा स्टॉक सिलेक्ट करते हैं, जैसे कि येस बैंक, इस पे बाय पे कर दिया टैप, ये है ट्रेडिंग में हम आ चुके हैं यहाँ पे। एंड अब मैं आपको bracket order ये बता देता हूँ। bracket order बेसिकली है क्या, तो ये है cover order का बड़ा भाई। बड़ा भाई कैसे हुआ, सो ये आपको बता दूँ। सो दोस्तों bracket order में आप क्या करोगे ना, जब भी आप इसको सिलेक्ट करके आप मार्केट में उतरते हो तो मार्केट के तूफान में जब आप उतर रहे हो ना, तो यहाँ ये आपको ना सिर्फ कवर प्रोवाइड करता है बट ये आपको टारगेट प्राइस भी सिलेक्ट करने का ऑप्शन दे देता है। So this makes your life more easier, ठीक है। ऑर्डर एग्जीक्यूट होने के बाद चाहे आपका ध्यान हो चाहे ना हो, यहाँ पे ऑटोमेटिकली सिस्टम अपना काम करते रहेगी। तो आप यहाँ पे क्वांटिटी को यहाँ पे इनपुट कर लोगे। अब ये प्राइस समझो कि ये फोर्टीन रुपीज़ फाइव पैसा जो भी करंट प्राइस है इसी पे आपको लेना है। अब आप यहाँ पे टारगेट जो है इसे आप डिसाइड करोगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे ये पचास पैसे ऊपर का टारगेट प्राइस चाहिए एंड स्टॉप लॉस मुझे चाहिए ऑलमोस्ट साठ पैसे नीचे का। चलो हम टारगेट भी सेम रखते हैं ताकि ये दोनों सही रहे।
नाउ ये लिमिट प्राइस, ये टारगेट एंड ये स्टॉप लॉस हो गया। आप चाहो तो टारगेट को आप और भी बढ़ा सकते हो, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो ये ऐसे आप रख के अब आपको बस इसे यहाँ पे ऐसे बाई पे कर देना है टैब। द मोमेंट ये ऑर्डर यहाँ पे प्लेस हो जाएगा तो अब ये सक्सेस वाले यहाँ पे लिस्ट में आ चुका है। तो ये जो मैंने आपको ट्यूटोरियल के दौरान बताई ये सारे वो स्टॉक्स है, इसलिए मैंने इस बार येस बैंक को सिलेक्ट किया। तो येस बैंक ये हमें फोर्टीन रुपीज़ फाइव पैसे में आ चुका है। यहाँ पे पेंडिंग वाले टैब पे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो अब यहाँ पे आपको दो ऑर्डर्स नजर आएंगे। सो पहला जो ऑर्डर है ये आपको येस बैंक का ही एक मार्केट ट्रिगर पेंडिंग का नजर आएगा एंड दूसरा एक आपको यहाँ पे ये वाला नजर आएगा। सो अगर आपको याद हो तो हमने जो स्टॉप लॉस एंड टारगेट रखा है उस हिसाब से यहाँ पे ये सेट हो गया है। सो दोस्तों यहाँ सिस्टम आपको मदद कर रहा है कि आप ऑर्डर टाइप को सिलेक्ट करके खुद को पूरे तरीके से सेफ रख के फिर आप अंदर जाओगे। सो दोस्तों ऐसे ये आपको dhan app में इतने सारे ऑप्शंस मिलते हैं जब हम बात करते हैं ऑर्डर टाइप्स की। एज एन इन्वेस्टर आप यहाँ पे इन तीन ऑर्डर टाइप्स को यूज़ कर सकते हो। एज ए ट्रेडर आपको इतने सारे ऑर्डर टाइप्स मिल जाते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी दबा दें। मिलेंगे मेरे अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।